हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों तो यार ये वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ नए अपडेट्स के बारे में जो कि यार रिसेंटली रोल आउट हुआ है। साथ साथ जो है इस वीडियो में हम लोग चेंज लॉग भी डिस्कस करेंगे कि क्या क्या जो है चेंजेस हुआ है जो कि रिसेंटली अपडेट दिया गया, उनमें जो क्या क्या चेंजेस है, क्या क्या आपको नया देखने को मिलता है और साथ साथ जो 12.5 का जो अपडेट है वो बाकी फोन्स का क्या स्टेटस है, कब तक दिया जाएगा उनको, तो सारा जो जितना भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है अभी तक का सबके बारे में दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। तो बिना कुछ देरी ना करें यार फटाफट से जो वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले यार ये मेरा चैनल है, इसमें जो आपको MIUI से रिलेटेड और टेक्निकल वीडियो जो कंटिन्यूअस बेसिस पे देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का जो आइकन है उसे भी टर्न ऑल कर दीजिएगा, ताकि जो है आपको सारा वीडियोस का जो अपडेट्स है वो टाइम पे मिल जाए, ताकि जो आप कोई भी न्यूज़ जो है मिस आउट ना कर जाए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले वीडियो में बात करेंगे कि यार सबसे जो रिसेंट अपडेट है वो कौन कौन सा है इंडिया के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं MI 11X जो इंडिया का वेरिएंट है उसे फाइनली MIUI 12.5 के ऊपर जो इनहेंस वाला वेरिएंट है उससे जो है पहला अपडेट दे दिया गया है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्रैकेट में इनहेंस्ड लिखा गया है और ये जो इनहेंस वाला अपडेट है काफी ज्यादा अच्छा अपडेट है दोस्तों। इसमें आपको काफी सारा फीचर्स और ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलेगा और आपको जो इसमें मिनिमम बग्स देखने को मिलेगा, यानी कि पहले तो मालूम ही था यार काफी सारा प्रॉब्लम्स था, काफी सारा बग्स था, लेकिन जो ये इनहेंस वाला वेरिएंट है इसमें जो आपको काफी सारा इंप्रूवमेंट करके दे दिया गया है। और अभी फिलहाल जो है MI 11X को जो है ये अपडेट इंडिया में सबसे पहले देखने को मिल जाता है दोस्तों। हालांकि दोस्तों ये अपडेट अभी पब्लिक रोल आउट नहीं हुआ है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं MI pilot only, यानी कि बस ये टेस्टिंग के लिए कुछ चुनिंदा यूजर्स को दिया गया है। जैसे यार टेस्टिंग कंप्लीट हो जाता है सबको जो ये अपडेट पुश कर दिया जाएगा दोस्तों इंडिया में। नेक्स्ट फोन की तरफ बात करते हैं तो यहाँ पे जो है Redmi का जो Note 10 Pro global variant है इसे भी 12.5 के ऊपर एक और अपडेट देखने को मिला है और इस अपडेट में भी आपको ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिला है, सिक्योरिटी पैच आपको नया मिलेगा और साथ साथ जो है जितना भी बग्स था पुराना, जितना भी अपडेट्स में प्रॉब्लम्स था वो सब जो है सॉल्व करके आपको ये जो वेरिएंट है इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। ये भी MI pilot only है, यानी कि यार काफी जल्दी ये भी आपको पब्लिक रोल आउट देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी बात करेंगे Android 11 के बारे में और साथ साथ 12.5 के बारे में। तो जैसे कि आपको मालूम है Redmi का जो 9 सीरीज जैसे कि 9a हुए है, उसके बाद जाके Redmi का जो 9 सिंपल वाला 9 है उसमें यार काफी सारे लोग डिमांड कर रहे हैं कि यार उनको Android 11 के साथ 12.5 का सपोर्ट चाहिए। तो यहाँ पे तो जो है इंडिया में अभी तक वो लोग को अपडेट नहीं मिला है, लेकिन बाहर के रीजन्स में यहाँ पे आप देख सकते हैं 12.5.0.2 का जो अपडेट है जिसमें आपको Android 11 का सपोर्ट देखने को मिलता है। Redmi का जो 9a smartphone है इसके लिए अपडेट दिया गया है और ये अभी फिलहाल जो बाहर में मिलता है, चाइना में मिलता है, लेकिन इंडिया में जो अभी तक नहीं आया है। लेकिन होपफुली यार क्योंकि अभी बाहर में ऑलरेडी अपडेट दे दिया है Xiaomi ने, तो हो सकता है कि इंडिया का भी टीम जो है काफी जल्दी वर्क कर रही है इस अपडेट में और ये जो अपडेट है Redmi का जो 9 सीरीज है उसके लिए प्रोवाइड कर दे दोस्तों। तो अभी बात करेंगे चेंज लॉग के बारे में कि यार क्या क्या चेंजेस दिया गया है इस सब अपडेट में। तो जैसे कि मैंने आपको बोला मैक्सिमम जो फोकस रहेगा इनहेंस्ड वाला अपडेट का वो है सिक्योरिटी और साथ साथ जो है सिस्टम का जो स्मूथनेस है, सिस्टम का जो बग्स है उसे ठीक करना। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना सारा बग्स को जो है ठीक कर दिया गया है। यहाँ पे आप FIX यानी कि फिक्स देख चुके हैं, तो यहाँ पे जो है सारे सारे जितने भी बग्स थे उनको जो है सॉल्व कर दिया गया है। आप देख सकते हैं कितने सारे प्रॉब्लम्स को ठीक किया गया है, कितना बड़ा चेंज लॉग है। और यहाँ पे जो है ये जो चेंज लॉग है ये है MI 11X के लिए, जिसे जो है 12.5 का इनहेंस वाला वेरिएंट मिला रही है, उसी का ही चेंज लॉग है। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्विफ्ट परफॉर्मेंस, फोकस्ड एल्गोरिदम्स, ये सब जो है आपको चेंज करके दे दिया गया है। लिक्विड स्टोरेज का भी सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ जो यहाँ पे आप फिक्स का अगर बात करते हैं तो यहाँ पे मेमोरी इश्यूज था, कुछ फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट से रिलेटेड इश्यूज था, उसे भी सॉल्व कर दिया गया है। और काफी सारा जो है ऑप्टिमाइजेशन भी आपको इस अपडेट में देखने को मिल जाता है। तो यार ये तो सिंपल है कि जो इनहेंस वाला अपडेट है फ्यूचर में आपको सारे फोन्स में देखने को मिलेगा, जिसमें आपको MIUI 12.5 का सपोर्ट मिला है। और ये तो श्योर है कि यार आपको जो है काफी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा 12.5 इनहेंस्ड में दोस्तों। तो होपफुली यार Xiaomi जल्द से जल्द बाकी जितने भी फोन्स है उनको इनहेंस का अपडेट दे दे। अभी जो है काफी सारे फोन्स लाइन में है, जैसे कि Redmi का Note 10 series, 9 series, 8 series, Poco का सीरीज जैसे कि M3 हो गया, MT हो गया, ये सबको जो है अभी मिलना बाकी है अपडेट। तो यार बने रहिए हमारे चैनल के साथ, जैसे ही कुछ नया इन्फॉर्मेशन आता है या फिर जो रिलीज कर दिया जाता है इस सारे फोन्स में से किसी भी फोन का लिए अपडेट दोस्तों, तो मैं सबसे पहले जो आपको इन्फॉर्मेशन है दे दूंगा दोस्तों। तो जरूर से आप वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपने इतना देरी से वीडियो को देखा है, और जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन टर्न ऑन जरूर से कर लीजिएगा टाइम पे अपडेट से पाने के लिए दोस्तों। इस वीडियो के लिए इतना था। कोई भी क्वेश्चन या क्वेरीज आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स का रिप्लाई देने का दोस्तों। Bye and take care.